Surprise oh my god. Hello friends, मैं हूं अंजना और एक बार फिर से मेरे चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आपको तो पता ही है आजकल टमाटर आम से खास हो गया है और एप्पल के साथ टमाटर का उठना बैठना हो गया है। मतलब प्राइस की बात करें तो टमाटर ने एप्पल को भी पीछे छोड़ दिया है। डेढ़ सौ, फिर दो सौ, फिर ढाई सौ और आज तीन सौ। और अगर हालात ऐसे ही रहे तो सच में हमें ज्वेलरी बॉक्स में ज्वेलरी की जगह टमाटो रखना पड़ेंगे, क्योंकि दिनों दिन आम आदमी तो छोड़िए, खास आदमी की पहुंच से भी टमाटर बाहर होते जा रहा है। और आपको तो पता ही है, जिस चीज़ के रेट बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं उसी को खाने का मन हमारा ज़्यादा होता है। तो बेचारे टमाटर का इसमें कोई दोष नहीं है, क्योंकि टमाटर का नेचर होता है कि इसे बहुत ज़्यादा दिन तक स्टोर नहीं किया जा सकता। और अभी मानसून का सीज़न है, हर जगह बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है, इसलिए टमाटर सड़ गए हैं और डिमांड ज़्यादा है तो ऑब्वियसली टमाटर के रेट बढ़ते ही जा रहे हैं। क्योंकि बहुत सारी सब्जियों में टमाटर ना डाला जाए तो उसका टेस्ट अधूरा होता है टमाटर के बिना। तो फ्रेंड्स, ये तो होता ही रहता है, कभी प्याज तो कभी टमाटर के रेट इतने आसमान छूने लगते हैं कि उन्हें आम आदमी को ख़रीदना मुश्किल हो जाता है। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो टमाटर से ही रिलेटेड है। ऐसे तो टमाटर को लंबे समय तक स्टोर नहीं किया जा सकता, लेकिन आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप टमाटर को एक साल तक स्टोर कर सकते हैं और जब भी टमाटर का रेट बढ़ता है तो आपको कोई टेंशन भी नहीं होगी। और साथ ही फ्रेंड्स, मैं इंट्रोड्यूस कराने वाली हूँ आपको microwave के एक कमाल के फीचर्स सन ड्राई से। अब तो फ्रेंड्स, अगर आपके घर में धूप नहीं आती है तो अभी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि microwave के सन ड्राई ऑप्शन में जाकर आप बहुत सारी चीज़ों को सन ड्राई कर सकते हैं। चाहे बारिश का टाइम हो या फिर कोई भी सीज़न हो, आप आसानी से microwave में सन ड्राई कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे फंक्शंस हैं, जैसे कि sundry tomato, apple, potato, और अगर आप पापड़ वगैरह बनाते हैं तो साबूदाना पापड़ या फिर राइस का पापड़, वड़ी बनाते हैं तो आप देख सकते हैं उड़द दाल वड़ी है, मूंग दाल वड़ी है, ऐसे बहुत सारी चीज़ों को आप बनाकर सुखा भी सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं पूरा प्रोसेस। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर लिए हैं मैंने दो बड़े साइज़ के tomato, इन्हें धो लिया है और अच्छे से इन्हें पोंछ लेंगे और इनके भी पतले पतले स्लाइसेस कर लेंगे। ध्यान रखिए, स्लाइसेस एकदम पतले करिए ताकि ये अच्छे से ड्राई हो जाएं। बहुत ज़्यादा मोटे अगर आप स्लाइसेस करेंगे तो सूखने को काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो इस तरह से सारे टमाटोज़ के मैंने पतले पतले स्लाइसेस कर लिए हैं। और आप इस तरह से किचन का कोई साफ़ और धुला हुआ कपड़ा ले लीजिए, तो डायरेक्ट आप कपड़े के ऊपर भी रख सकते हैं, नहीं तो इस तरह से टमाटो के स्लाइसेस को आप किचन पेपर के ऊपर भी रख सकते हैं।
सारे टमाटो के स्लाइसेस को हमने अच्छे से फैला लिया है किचन टॉवल के ऊपर। इसके बाद हम या तो आप कोई कपड़ा ले लीजिए ऊपर से, या फिर से एक और किचन पेपर ले लीजिए और उसे ऊपर से ऐसे कवर करके धीरे धीरे प्रेस करिए। इससे होगा क्या कि tomato में जो एक्स्ट्रा वाटर होता है वो सारा रिमूव हो जाएगा और tomato आसानी से और जल्दी सूख जाएंगे। ये सारा प्रोसेस करने के बाद आप अगर धूप है और गर्मी का सीज़न है तो इसे आसानी से सुखा सकते हैं, लेकिन इन्हें हम सुखाने वाले हैं microwave के sun dry function में। ये देखिए, इस तरह से tomato का जो एक्स्ट्रा वाटर है वो सारा निकल गया है। और अब हम इन सारे tomato स्लाइसेस को क्रस्टी तवा के ऊपर फैला लेंगे। तो सारे tomato के स्लाइसेस को हमने क्रस्टी तवा पर सिंगल सिंगल फैला लिया है, एक के ऊपर एक नहीं रखना है। और इसे हम प्लेस कर देंगे हाई रैक के ऊपर। अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी करना है, ये जो लो रैक है इसके ऊपर भी पीसेस को डाल के रख सकते हैं और उसके ऊपर से फिर आपको रखना है हाई रैक, कुछ इस तरह से। तो इस तरह से लो रैक के ऊपर भी सारे स्लाइसेस को आप रख सकते हैं। और अगर आपकी क्वांटिटी ज़्यादा है तो एक अच्छा ऑप्शन है। और नीचे जो टर्न टेबल है उसके अंदर भी आप सारे स्लाइसेस को फैला सकते हैं। इससे होगा क्या कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी आप इसके अंदर ड्राई कर पाएंगे। लेकिन microwave के ऑटो कुक मेन्यू में सिर्फ एक प्लेट भर के स्लाइस का ही टाइम फीड है, तो अगर आप डबल ट्रिपल क्वांटिटी एक साथ इसमें ऐड कर रहे हैं तो उस टाइम को आपको रिपीट करना होगा। और यहाँ पर हम देख सकते हैं सन ड्राई का ऑप्शन दिया है और हमें tomato को सन ड्राई करना है, राइट। तो थ्री एंड वन नंबर पे सन ड्राई tomato का ऑप्शन है, इसे पैनल पे जाके हम सेलेक्ट मसाला और सन ड्राई का फंक्शन प्रेस करेंगे तो ये एक नंबर आया, इसे हम इंक्रीज़ करके तीन नंबर पे लेके आएंगे। इसे ओके करेंगे और थ्री एंड वन पे ही सन ड्राई tomato का ऑप्शन है, ओके करेंगे, then यहाँ से स्टार्ट करेंगे। तो ये ऑटोमेटिक ट्वेंटी सेवन मिनट का टाइम tomato को ड्राई करने के लिए ले रहा है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत अच्छे तरीके से tomato ड्राई हो गए हैं। अगर आपके यहाँ पे धूप आता है तो आप धूप में भी सुखा सकते हैं, लेकिन microwave में क्या बेनिफिट है कि धूप में दो तीन दिन सूखने में लगता है और थोड़ा आपको हाइजीन भी मेंटेन करना पड़ता है। तो यहाँ पर आपको धूल और मिट्टी का कोई सवाल ही नहीं होता है और टाइम भी कम लगता है। तो tomato जब सस्ता होता है तो ये प्रोसेस बहुत आसान है करना। तो फ्रेंड्स, अभी tomato काफ़ी महंगा है तो मैंने आपको 250 ग्राम के आसपास tomato को ड्राई करके बताया है। लेकिन जब tomato का सीज़न होता है, आप तीन चार पाँच किलो तक tomato इस तरह से ड्राई करके रख सकते हैं और उसका पाउडर बना के भी रख सकते हैं। तो आप सब्जी वगैरह में एक या दो चम्मच पाउडर डालेंगे तो टमाटर का रियल टेस्ट आपको आएगा और टमाटर महंगा होगा तो भी आपको कोई टेंशन नहीं होगी। और microwave का ये सन ड्राई फंक्शन बहुत ही कमाल का है, बहुत ही अच्छे तरीके से सब्जियों को आप ड्राई कर सकते हैं। इसी तरह से आप ऑनियन को भी ड्राई करके रख सकते हैं और फ्रूट्स को भी ड्राई करके रख सकते हैं। और अगर आपके microwave में ये फंक्शन है तो ज़रूर इसका यूज़ करिए। और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। So thanks for watching, happy cooking. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।